मात्र आठ दिनों में हमारा मोगरा यानी कि जैस्मिन जो है फूलों से भर गया है और ना सिर्फ फूल आए हैं बल्कि अभी भी जो ब्रांचेस हैं उन पे दोबारा से जो है कलियां बन रही हैं। तो ये कैसे पॉसिबल हुआ है और अगर आपके मोगरा पर फूल नहीं आ रहे हैं तो आपको अभी क्या करना है जिससे आपके पौधों पर भी इसी तरीके से जो है ढेरों भरपूर फूल आ सकें। नमस्कार, अगर आप पहली बार हमें देख रहे हैं तो जल्दी से हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ एक बार जमकर शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप हमें Instagram पर Home Garden वाईटी नाम से फॉलो कर लीजिए, वहाँ हम नए नए अपडेट्स आपके लिए लाते रहेंगे। मार्च हो गई है ख़त्म और अभी तक आपके मोगरा यानी कि जैस्मिन के पौधे पे फूल नहीं आया है तो फिर अब आपको फ़िक्र करनी चाहिए क्योंकि यही वो मौसम है जब मोगरा फूल देता है। तो यहाँ देखिए हमारा एक पौधा है जिस पे ग्रोथ तो दिख रही है लेकिन फूल नहीं आया है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है तो मैं कुछ बताने वाला हूँ, उसे एक बार देख लीजिए अच्छे तरीके से और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि बीच बीच में मैं बहुत सारी चीज़ें बताऊँगा। मैं जो जानकारी देने वाला हूँ ये गमले में लगे पौधे पर भी काम करेगी और ज़मीन में लगे पौधे पर भी। यहाँ हमारा पौधा आपको दिख रहा है, इस पर पत्तियाँ ख़राब हो गई हैं, इसके अलावा पौधे पे ग्रोथ है लेकिन उतनी बेहतर नहीं है कि इस पर अच्छे फूल आ सकें। तो इस प्रक्रिया को करने का उचित समय मार्च, पंद्रह मार्च से लेकर आप आगे कभी भी कर सकते हैं जब तक आपके पौधे पे फूल ना आ रहा हो। अगर फूल आने की शुरुआत हो भी गई है तब भी ये प्रक्रिया आपके पौधे पे ज़्यादा से ज़्यादा फूल लाने के लिए काम करेगी। तो पानी बंद कर देना है कुछ दिन जिससे मिट्टी सूख जाए और इसके बाद जहाँ पौधा लगा हुआ है उसकी जड़ों के पास गुड़ाई करनी है और ये रफ़ गुड़ाई बोलेंगे यानी कि गहरी गुड़ाई और अच्छे तरीके से। देखिए किसी भी पौधे को खासकर जिनमें खुशबू होती है, खुशबूदार जो फूल फूलों के पौधे हैं उनमें तभी अच्छे फूल आते हैं जब उसमें लगातार नमी बनी रहे। मोगरा, रात रानी, चंपा, गुलाब, गर्मियों में इन पौधों पे फूल तो बेहतर आता है लेकिन तभी आएगा जब इन पे समय पर पानी मिलता रहे, नमी बनी रहे। तो गर्मियों में अगर आप ज़्यादा पानी देंगे तो जड़ें सड़ सकती हैं। तो हम मिट्टी को भुरभुरा करेंगे जिससे हम जो भी पानी दें वो हमारे पौधे के नीचे तक, जड़ों के पास तक जा सके। तो एक गहरी गुड़ाई करेंगे, दो तीन इंच गहरी, चार इंच गहरी। गमले में अगर पौधा लगा है तो लगभग पचास परसेंट मिट्टी आपको खोद देनी है जिससे मिट्टी अच्छे तरीके से ब्रेक हो जाए। इसके बाद हम इसमें लगाएंगे धूप, और धूप आपको लगानी है लगभग एक घंटे की, काफ़ी है गर्मियों में, इससे ज़्यादा कोई ज़रूरत नहीं है, जिससे मिट्टी गर्म हो जाए, जो बैक्टीरिया हैं वो भी ख़त्म हो जाएं। इसी बीच हम क्या करेंगे, हमारी मिट्टी सूख रही है तो पौधे पर जितनी भी आपको ये पुरानी जो इन्फेक्टेड पत्तियाँ दिख रही हैं छेद वाली, इनको कट कर देना है, क्योंकि अगर ये सूखी ब्रांच पौधे पर रहेंगी तो मकड़ी का प्रकोप होगा, जाला बनाएगी मकड़ी। इस वजह से इस पर दूसरे इंसेक्ट भी आएंगे और वो आपके पौधे को जो है ख़राब करेंगे। इसके अलावा अगर नीचे से कोई ब्रांचेस निकल रही हो तो उसे भी अभी आपको कट करना है, क्योंकि पौधे की ग्रोथ अभी हमें बंद कर देनी है, जिससे ये पौधा फूल देने के लिए मजबूर हो जाए। इसके बाद जिस मिट्टी की हमने गुड़ाई की थी उस मिट्टी से एक गड्ढा बना लेना है और गड्ढा थोड़ा गहरा बनाना है। गर्मियों में पौधे को ज़्यादा पानी देने के लिए, अच्छी खाद देने के लिए गड्ढा हमें तैयार करना है। गमले में भी आपको ज़्यादा मिट्टी नहीं भरनी है, ऊपर खाली स्थान ज़्यादा छोड़ना है, जिससे हम जो है ज़्यादा पानी दे सकें और आवश्यकता अनुसार जो है खाद उसमें दी जा सके। इसके बाद हमें चाहिए डीएपी, ये केमिकल फर्टिलाइज़र है। अगर आप इसे यूज़ नहीं करना चाहते तो वर्मी कंपोस्ट या सीवीड फर्टिलाइज़र भी आपको लेना है। ये फर्टिलाइज़र आपके पौधे की जो ग्रोथ है उसे बेहतर बनाएंगे, रूट्स डेवलपमेंट ज़्यादा करेंगे, जिससे पौधा मजबूत बन जाएगा। 10-12 दाने डीएपी या फिर एक चम्मच सीवीड फर्टिलाइज़र आपको लेना है और इसे लगभग आधा से एक लीटर पानी में इस तरीके से डालिए और इसे छोड़ दीजिए 10-15 मिनट के लिए, या बीच-बीच में आप इसे हिलाते रहिए और कुछ इस तरीके से जब ये मिक्स हो जाए, इसके बाद जो हमने मोगरा में मिट्टी खोदी थी ना, उसमें ये खाद मिला हुआ पानी आपको देना है। एक महीने में सिर्फ एक बार देना है आपको। इसके बाद हमें चाहिए आधा केजी वर्मी कंपोस्ट या गोबर खाद, और ये गोबर खाद काफ़ी ज़रूरी है। गर्मियों में आपके पौधे को ठंडा रखेगा ये खाद, आवश्यकता अनुसार पोषक तत्व प्रोवाइड कराएगा। और इस खाद को आप गमले में जो गड्ढा बनाया उसमें डाल देंगे और इसे डालने के बाद जो मिट्टी है उससे इस खाद को कवर करेंगे हम। खाद आपको खुली नहीं छोड़नी है, क्योंकि गर्मियों में खाद गर्म ना हो, मिट्टी ऊपर रहे। जब हम वाटरिंग करें तो हमारी खाद बहे नहीं। अगर बारिश भी होती है तब भी हमारी खाद हमारे गमले के अंदर या पौधे के पास रहनी चाहिए। इसके बाद हम भरपूर पानी देंगे, खूब सारा पानी देना है। तो ये जो दोनों खाद मैंने आपको बताई हैं, एक महीने में सिर्फ एक बार दीजिएगा और पहली बार देने के 8 से 10 दिन बाद ही आप देखेंगे कि आपका जो मोगरे का पौधा है वो फूलों से, कलियों से भर जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपकी कोई शिकायत है तो आप हमसे कमेंट कर सकते हैं।